Welcome to my channel welcome to my channel Hr zia Lucknow Hr zia Lucknow में तहे दिल से मोस्ट मोस्ट वेलकम. आज हम जिस कंपनी की बात कर रहे हैं, कंपनी का नाम है Neelgiri Machinery Delhi. ये 2013 में स्टैब्लिश हुई है और ये मैन्युफैक्चरर हैं, एक्सपोर्टर हैं प्लास्टिक मोल्डिंग मशीन्स के, प्लास्टिक ग्रैनुअल्स के एंड इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन के। और इस वीडियो को बनाने में जो जिसने मेरा सपोर्ट किया है उनका नाम है संजय श्रीवास्तव सर। संजय सर, बहुत सारा दिल से थैंक यू और बहुत सारा शुक्रिया जो आपने मुझे इजाज़त दी इस वीडियो को बनाने के लिए, क्योंकि अ, मैं मैं कोशिश करती हूँ कि आपके सामने और भी अच्छी अच्छी डिफरेंट सेक्शन की वीडियो मैं आपके सामने प्रेजेंट करूँ। इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन्स की मैं पहले भी आपको वीडियो शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन ट्रस्ट मी गाइस, मुझे ये वीडियो यानी ये नीलगिरी नीलगिरी कंपनी की वीडियो बनाने का बहुत टाइम से मेरा मन था, लेकिन सर से मेरा कांटेक्ट प्रॉपर्ली हो नहीं पा रहा था, क्योंकि भाई जाहिर सी बात है, भाई बिज़ी बिज़ी पर्सन है, टाइम निकालना उनके लिए भी बहुत मुश्किल होता है। खैर फाइनली कल उन्होंने मुझे जब इजाज़त दी तो मैं बहुत खुश हुई कि चलो मुझे इजाज़त मिल गई इस वीडियो को बनाने के लिए, क्योंकि बिना इजाज़त के तो मैं कभी कोई वीडियो बनाती ही नहीं हूँ। और थैंक यू दिल से संजय श्रीवास्तव सर जी, दिल से हाथ जोड़ के बहुत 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 सारा थैंक यू। और मैं दुआ करती हूँ कि Neelgiri Machinery आसमान की ऊंचाइयों तक छुए। वैसे भी हमारी इंडिया को बढ़ाने में तो हमारी टेक्निकल टेक्निकल लाइन का तो बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि भाई हम सब की हम सबको जो चीज़ें मिलती हैं वो सब हमारे इंजीनियर्स और इन कंपनीज़ के थ्रू ही तो होता है। और मेरी नज़र में तो ये सभी लोग, जो लोग इंजीनियर है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या ओनर है, जो लोग काम करते हैं इन इन कंपनीज़ में, इन सेक्टर्स में, तो ट्रस्ट मी मेरी नज़र में तो वो सबसे सुपर हीरो है, क्योंकि हम सबको वो चीज़ें मिलती हैं इन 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 कंपनीज़ की बदौलत। तो मैं दिल से थैंक यू करती हूँ मेरे सारे जो ओनर मेरी ये वीडियो को देख रहे हैं, उन सारे ओनर ओनर्स को दिल से हाथ जोड़ के बहुत सारा थैंक यू और बहुत बहुत शुक्रिया जो लोग मुझे इतना सपोर्ट करते हैं और लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं। क्योंकि ये बड़ी वीडियो मैंने काफ़ी टाइम बाद डाली है, क्योंकि जो शॉर्ट्स तो मैं मैं रोज़ वीडियो नहीं बनाती हूँ, मैं इकट्ठा वीडियो शूट कर लेती हूँ और उन्हें रेगुलर डालती रहती हूँ जैसा मुझे टाइम मिलता है, कभी मॉर्निंग में, कभी दिन में, कभी रात में, जैसा मुझे टाइम मिलता है मैं वीडियो को पोस्ट कर देती हूँ। और काफ़ी ये मत सोचिए कि पहली चीज़ तो मुझे इजाज़त लेनी पड़ती है, फिर कंटेंट लिखना पड़ता है, फिर उसको पूरा उसको एडिट करके फिर वीडियो को पोस्ट करते हैं, तो इतना आसान नहीं होता है। क्योंकि अब मैं वीडियो, और दूसरी चीज़ ये थी कि बीच में मेरी मदर की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी, हॉस्पिटलाइज थी, अभी मैं उनको लेकर आई हूँ, अब उनकी तबीयत थोड़ी ठीक है, अभी वो ज़बरदस्त उनको नज़ला और ज़ुकाम है और गला जाम है, जबकि ये जो सांस की जिनको दिक्कत होती है उनके लिए सब चीज़ें ठीक नहीं होती हैं। फिर भी समझ लीजिए इतना बुरा वक्त देखा कि मैं बता नहीं सकती, लेकिन आप सबकी दुआओं से मेरी मम्मी की तबीयत अब ठीक है और अब मैं प्रॉपरली वे में काम कर रही हूँ। क्योंकि आप खुद सोचिए, क्योंकि मैं ये जानती हूँ मेरी मम्मी में मेरी जान बसती है, उधर का पहले खाला की तबीयत ख़राब है जिनको कैंसर है, अभी अभी भी उनका भी ट्रीटमेंट चल रहा है।
बस सब अल्लाह भरोसे है, क्या बोले। लेकिन जब मेरी मम्मी हॉस्पिटलाइज हुई, ट्रस्ट मी गाइस, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे लाइफ में ये फेज़ भी देखना पड़ेगा। लेकिन अब आपकी सबकी दुआओं से उस फेज़ से मैं थोड़ा बाहर आई हूँ। अगर मुझे ओनर और मेरे स्टूडेंट सपोर्ट ना करते तो शायद मैं यहाँ तक ना पहुँच पाती। तो मेरे सारे स्टूडेंट्स का जो मेरे चैनल को रेगुलर बने हैं और मेरे ओनर्स का दिल से थैंक यू, जो लोग मुझे इतना सपोर्ट करते हैं। और बस दुआ करिए कि मेरी मम्मी की तबीयत ठीक रहे, क्योंकि देखिए माँ बाप हैं तो सब कुछ है, खुशी गम सब कुछ अपने माँ बाप ही होते हैं और माँ बाप के बिना तो ज़िंदगी में सब कुछ अधूरा है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरे लिए, मेरी मदर के लिए और मेरे पूरी फैमिली के लिए आप सब लोग दुआ करते रहिए। और मुझे बहुत बुरा लगता है कि मैं वीडियोस रेगुलर नहीं पोस्ट कर पाती, क्योंकि वही टाइम वाला इशू आ जाता है, मजबूरी पड़ जाती है तो कुछ कह भी नहीं सकते हैं। लेकिन बस आप सबसे इतना रिक्वेस्ट है, वीडियो को लास्ट तक देखा करिए और वीडियो को इतना शेयर कीजिए कि जिनको ये मशीनरी सिस्टम चाहिए उन तक ये पहुंच जाए। बाकी डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपडेट कर दूंगी। बाकी Neelgiri Machinery यकीन मानिए बहुत सुपर लेवल पर काम करती है। इनकी मश, मैं काफ़ी दिन से सर के से बात करने की कोशिश करती कि सर काइंडली मुझे इजाज़त दे दीजिए ताकि मैं ये वीडियो बना पाऊँ, लेकिन फाइनली अब मुझे इजाज़त मिल गई है। बहुत बहुत संजय सर, बहुत दिल से शुक्रिया। और मैं कोशिश करूँगी Neelgiri Machinery इतने लोगों तक पहुँच जाए कि आपका काम दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की करे। और trust me guys, Neelgiri Machinery बहुत अच्छी कंपनी, इनका वर्क बहुत अच्छा है। बाकी आप वीडियो से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनका काम कैसा है और इनकी मशीनरी सिस्टम सुपर क्वालिटी की है, एक ग्रेड है, एक नंबर इनका काम है भाई। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर सब्सक्राइब कर चुके हैं यार, कैसी कंजूसी है, कौन से पैसे लगते हैं भाई। अब इतना भी कंजूस दिल मत रखिए कि वीडियो को देख लें और लाइक यानी थम्स अप का बटन ना दबाएं। तो इतनी कौन सी कंजूसी, कौन से पैसे लगते हैं, मुझे आज तक समझ में नहीं आया कि लोग वीडियो तो देख लेते हैं, इतने अच्छे खासे व्यूज़ भी आ जाते हैं, लेकिन लाइक कोई नहीं करता, वीडियो देख के सब स्किप कर देते हैं। और, और सोशल मीडिया के और प्लेटफॉर्म जो मेरे वीडियो को रेगुलर देखते हैं और अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं, मेरे काम की तारीफ़ करते हैं, उनका भी दिल से बहुत सारा शुक्रिया। क्योंकि बहुत बुरे टाइम से मैं गुजरी हूँ, ट्रस्ट मी, बहुत मेंटली मैं हिल गई थी। और मैं अपनी मदर को लेकर तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हूँ, तो उनकी इतनी सी भी तबीयत ख़राब होती है मेरी सांसें ऊपर नीचे हो जाती हैं। तो प्लीज़ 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 मेरी मदर के लिए, मेरे लिए दुआ करते रहिएगा और मुझे समझने की कोशिश करिएगा कि ज़िया भी इंसान है और उसके, उसको भी सुख दुख होता है। और इधर कर तो मेरी खुद की भी तबीयत ख़राब है, मैं कल सोई हूँ, परसों मैं पूरी रात मुझे फ़ीवर था और मेरे बहुत तबीयत मेरी ख़राब थी, लेकिन उसके बाद भी मैं हमेशा काम को पहले प्रिविलेज देती हूँ। मैं जब तक काम करती हूँ, जब मेरे, जब तक मेरे हाथ पैर जवाब ना दे जाएँ। तो गाइस आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। और इस वीडियो को, नीलगिरी को गाइस इतना प्यार दीजिए, इतना लाइक और शेयर कीजिए कि इनका काम और अच्छे लेवल तक और सुप्रीम लेवल तक जाए, ताकि भाई हमारी वजह से किसी को फ़ायदा भी तो होना चाहिए भाई। तो दिल खोल के सब्सक्राइब कीजिए, लाइक किए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इतना प्यार दीजिए कि Neelgiri Machineries उन तक पहुंच जाए जिनको ये मशीनरी की ज़रूरत है।
सोशल मीडिया के और प्लेटफॉर्म के लव वंस को भी दिल सारा, दिल से बहुत सारा प्यार। जुड़े रहिए, देखते रहिए Hr zia Lucknow को। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर।